बे, दिपकल्पिया नदियो पश्यम घाट विपकल्पिया नदियो नो मुख्य जल्विभाजक गणाये छे पश्यम घाट दक्षिन भारतना पश्यम किनारे दक्षिन थी उत्तर दिशामा व्याप्त छे महा नदी गोदावरी क्रुष्णा कावेरी वगेरे विपकल्पनी मुख्य नदियो छे आ बधी नदियो पूर्व तरफ वही बंगाडानी खाडी ने मले छे अने मुखत रिकौन प्रदेश इटले की डेल्टा धरावे छे पश्यम घाटनी पश्यमे अनेक नदियो वहे छे अल्बत नर्मदा अने तापी जेवी मोटी नदियो पूर्व थी वही पश्यमे आवेला अरब सागरने मले छे नर्मदा बेसिन नर्मदा मध्य प्रदेश ना अमर कंटक पासे थी निकले छे ते पश्यम बाजुए एक फाट खिन मा थाई वहे छे जबलपूर पासे संगे मरमर ना खड़काल प्रदेश माथी वहे छे जिया धुवाधार नामना जल धुधनी रचना थैली छे आ नदिनी शाखा नदियोंनी लंबाई वधारे नथी मोटा भागनी नदियों काट खुणे मले छे आ नदिनों बेसिन मध्य प्रदेश अने गुजरात मा व्याप्त छे नर्मदा नदिनी लंबाई लगभग 1312 किलोमिटर छे तापी बेसिन मध्य प्रदेश मा साथ पूडानी गिरी मालाओ छे अहीना बेतुल जिल्ला माथी तापी नदी निकले छे ते नर्मदानी समांतर एक फाट खेण मा थाईने वहीने अरब सागर ने मले छे मध्य प्रदेश अने महराष्ट मा तेनों बेसिन ख्षे त्रव्याप्त छे अरब सागर तथा पश्चिम घाटनी वच्चेनों किनारानू मैदान साकडू छे अहिनी नदियोंनी लंबाई खुबज ओची छे पश्चिम बाजुए थी वहती मुख्य नदियोंनी लंबाई खुबज ओची छे पश्चिम बाजुए वहती मुख्य नदियों मा साबर मती अने मही इटले के महिसागर नों समावेश थाए छे तापी नदीनी लंबाई लगभग 724 किलोमिटर छे आ नदी द्विपकल्पिय नदियों मा सवथी मोटी नदी छे ते महराष्णा नासिक जिल्लाना पस्चिम घाटना धोडाओ माथी निकले छे तेनी लंबाई लगभग 1465 किलोमिटर छे आ नदी पुर्व मावही बंगालानी खाडी ने मले छे द्विपकल्पिय नदियों मा तेनों बेसिन ख्षित्र सवथी मोटूं छे आ नदी बेसिननों 50 टका भाग महराष्ट माँ छे बाकिनू बेसिन ख्षित्र मध्य प्रदेश अने आंध्र प्रदेश माँ छे गोदावरी ने अनेक शाखा नदियों मले छे जेमा, पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेन गंगा अने पैन गंगानों समावेश थाये छे गोदावरी नों प्रवाहन मार्ग लांबो अने बेसिन ख्षित्र विस्त्रुत छे तेथी तेने दक्षणनी गंगा तरीके उलखवामा आवे छे महानदी बेसिन महानदीनू उदगम स्थान चत्तिस गढ़ना पहाडी क्षित्र माँ छे ते ओडिशा माथी वहीने बंगाडानी खाडी ने मले छे तेनी लंबाई लगभग 860 किलोमिटर छे तेनू बेसिन ख्षित्र, चत्तिस गढ़, जारखंड तथा ओडिशा माँ छे क्रुष्णा बेसिन ते महाराष्णना पश्चिम घाटना महाबलेश्वर पासे थी निकले छे ते लगभग 1400 किलोमिटर लंबाई धरावे छे तेने मलती शाखा न दियोमा तुंग भद्रा, कोईना, घाट प्रभा, मूसी तथा भीमा छे तेनू बेसिन ख्षित्र, महराष्ट्र, करनाटक अने आंधर प्रदेश माँ फेलाएनू छे कावेरी बेसिन कावेरी पस्चिम घाटनी ब्रह्मे गिरी परवत माला माथी निकले छे तेनी लंबाई लगभग 760 किलोमिटर छे तेने मलती शाखा न दियोमा अम्रावती, भवानी, हेमावती, तथा काली नी छे तेनू बेसिन क्षेत्र, केरण, करनाटक, अने तमिल नाडू माँ व्याप्त छे ते तमिल नाडूना कुडलूर ना दक्षिन माँ इटले के कावेरी पट्टनम थी बंगालानी खाडी ने मले छे आ सिवाय अन्यनानी नदियो पन छे जे पूर्व तरफ वही बंगालानी खाडी ने मले छे तेमा दामोदर, ब्राहमनी, वैतराणी, तथा सुवण रेखानो समावेश थाए छे सरोवरो भारतमा अनेक नाना मोटा सरोवरो आवेला छे मीठा पाणीना सरोवरो हिमालेना पहाडी विस्तारो मा जुवा मले छे मूटा भागना सरोवरो मा चोमासा दर्म्यान पाणी होय छे शुष्क क्षित्रो मा अंतहस थलिया नदियो वडे काश्मिरी क्षित्र मा सरोवरो निरचना हीम नदिथी थैयली छे केटलांक सरोवरो पवन, नदियो अने मानव प्रवरुत्तीने कारणे रचायला छे विसर्पी नदियो मा पूर्णा प्रकोपना कारणे घोडानी नाल जिवा सरोवरो रचाया छे समुद्रनी भरतीना कारणे लगून सरोवरो रचायला छे चिलका, कोलेरूं अने पुलिकट आ प्रकारना सरोवरोंनू उत्तम उदाहरन छे राजस्थान मा आवेलू साम्भर सरोवर खारा पाणीनू सरोवर छे जे माथी मीठू पकववामा आवे छे मीठा पाणीना सरोवरो हिमालैना क्षित्र माँ छे जे हीमनदी द्वारा निर्माण पाम्या छे जेते समय हीमनदीना गर्त माँ पाणी भरावाथी सरोवरो रचाया हीमनदीनो बरफ पिगडी जता अही सुन्दर सरोवरो बन्या कश्मिरनू वुलर सरोवर भुगर्बिय क्रियाओ द्वारा रचायेलूं छे आ सिवाई दल, भीम ताल, नैनी ताल, लोक ताल अने बड़ा पानी वगेरे सरोवरो आक्षित्र मा जुवा मले छे सरोवर नी उप्योगी ता सरोवरो मानवी ने अनेक रिते उप्योगी छे किटलिक नदियो सरोवर माथी पन उद्भवे छे जियां वधू वर्सात पड़े छे तिवा खित्रों मा आवेला सरोवरो मा वधारे प्रमाण मा जल संचित करी शकाये छे अने संचित करेला जलनो उप्योग सिंचाई अने अन्य उप्योग माटे थाये छे सरोवर मा संग्रह करेला पाणीन उप्योग दुशकाल वखते पन थाई शके छे मानवी द्वारा निर्मित नदी पर बंधायला बंधो अने तेने अंतर्गत किटलाक सरोवरो जल विद्युत उत्पादन माटे खुबज उप्योगी छे घणा सरोवरो तो कुद्रती संदर्यमा वधारो करे छे परिणामे आबा सरोवरो सहल गाह तरीके विख्षित थाया छे सरोवरो मजसे प्रवरुत्ती अने प्रवासंस थळो तरीके पन महत्वना बनी रहा छे नदियो नुँ आर्थिक महत्व मानव इतिहास मा नदियो नुँ महत्व सवथी वधू रहि saddle छे नदियो नुँ पाणी खुद्रती सन्साधन छे ते मान्वीनी घणी बधी प्रोरुतियों माटे अनिवार्य छे तेने मानवीनी प्रात्मिक जरुर्यातो संतोशी छे खेती यने ओद्योगोनों विकास नदियोंना कारणे थयो प्राचिन संस्कृतियों पन नदियोंने आभारी रही छे मोटा भागना मोटा शहरो नदी किनारे विकास पाम्या जेमके दिल्ली, कॉलकाता, अमदावाद, भरुच, सूरत, वगेरे भारत जिवा क्रुषी ब्रधान देशनी क्रुषी ना विकास माटे नदी एप पायो गण्मामा आवे छे आधुनिक समय मा तेना जलनों उप्योग, पीवा माटे, सींचाई माटे, जल विद्युत माटे, तथा नवका विहार माटे थाए छे नदीनु प्रदूशन, नदीना पाणीनों उप्योग, घरेलू, क्रुषी, तथा अउध्योगिक उत्पादन प्रोरुत्ती माँ वधारे पड़तो थाए छे आपने नदियोंने लोक माता कहिये छिए, तेने पवित्रपन गणिये छिए तेम छता नदियों मा उध्योगोनु मलीन जड छोडिये छिए शहरोनी गटरोंना पाणी शहर पासे आवेली नदियों मा ठलवाई छे उप्रांत शहरोनों कच्रोपन नदीना पाणी मा नाखिये छिए परिणा में मानवी जैने लोक माता कहे छे तिवा नदीना पाणी ने प्रदूशित करे छे आम उध्योगी की करण अने शहरी करणना परिणा में जल प्रदूशन मा सतत वधारों थया करे छे नदीना पाणीनू प्रदूशन आपनी राष्ट्रिय समस्या बनी गई छे नदीना पाणीने दूशित थतू अटकाववा सरकार हाल विशेश प्रकारना प्रयतनों करी रही छे आ संदर्भे सरकार श्रीनी कामगेरीनी साथे लोक भागीदारी पन इटली ज इच निय छे जड़ प्रदुशन अटकाववाना उपायो जड़ प्रदुशन घटाडवा कड़क नियमनों पालन कराववू जोईए राश्रीय नदी संदर्ख्षन योजना इटले के नेशनल रिवर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट द्वारा जड़ शुद्धी करणना कारेकरमों अमली बनाववा जोईए अउध्योगिक एकमों पोतानू प्रदुशित पाणी नदियों मा न छोड़े ते माटेना कड़क नियमों बनाववा जोईए अउध्योगिक एकमों पोताना उध्योगो द्वारा छोड़वामा आवता रासायनिक जड़मा रहेला हानी कारक तत्वो दूर करवा जोईए दर एक नागरी के नदी मा स्वच पाणी रहे ते माटे घर नों कचरो नदीना पाणी मा न भड़े तेनी कालजी राखवी जोईए